सो फ्रेंड जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताय था कि CSC का ID कार्ड लाइब डाउनलोड हो रहा है और फ्रेंड मैंने उस ताइम पे आपको डाउनलोड करके भी तिखाये था लेकिन उस ताइम पे सर्वर काम नहीं कराता और वो सर्विस पूर्ण रूप से अक्टिव नहीं हुई थी लेकिन अभी जो आपका ID कार्ड है वो डाउनलोड होना एकदम सही तरीके से स्टार्ट हो गया है जिसको मैं आपको यहाँ पे अभी एक डाउनलोड करके भी दिखाने वाला हूँ तो चलिए फ्रंट जान लेते हैं कि आपका CSC ID कार्ड डाउनलोड होता कैसे है तो फ्रंट डाउनलोड करने के लिए देखे सबसे पहले आप इस register.csc.gov.in की वेबसाइट पे आ चाहिए जो कि यहाँ से आप अपना अकाउंट को आपको लॉग इन करना है तो चलिए हम क्या करते हैं यहाँ पे अब माई अकाउंट के सक्सन पे चलते हैं और माई अकाउंट सक्सन पे चलने कर अपनी csc.i डालते हैं और यहाँ पे capture code भरते हैं और यहाँ पे check mark लगाते हैं और submit करते हैं तो फ्रंट देखे ID हम यहाँ पे भर लेते हैं उसके बाद हम यहाँ पे capture code डाल देते हैं यहां पर हम चेकमा कनफर्म करते हैं और सम्मिट करते हैं अभी friends देखें जैसी हमने शमिट किया तो यहां पर इस प्रकार से य również refresh होगा और यहां पर हमारी fingerprint जो डिवाइस है उसके लिए detect कर रहा है और देखें उसने यहाँ पे detect कर लिए यहाँ पे देखे हमें चक्मा का लगाना है आप ध्यान से देखते जाईए और यहाँ पे हमें start capture पे click करना है हमारे fingerprint की light जल गई है हम fingerprint machine के ऊपर अपना finger रखेंगे और यह scan होगा और scan होना के बाद यहाँ पे KYC verification होगा और हमारा account login हो जाएगा यहाँ पे देखे यहाँ पे validating चल रही है तो चले जब तक है validating होता है तब तक हम यहाँ पे कुछ second का बेट कर लेते हैं तो यहाँ पे कुछ server का issue भी हो सकता है या फिर आपके internet का issue भी हो सकता है तो आपको थोड़ा सा तो यहाँ पे बेट करना होगा जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यह जो हमारा account है वो login हो चुका है यहाँ पे देखे हमारी सारी जानकारी दिख रही है अब यहाँ पे सिधे ID card के उपर जो है click करना है तो चलिए हम यहाँ पे क्या करते है ID card के उपर click करते है और friends यहाँ पे देखे यह जो हमारा ID card है यह यहाँ पे आ चुका है friends यहाँ पे देखे हमें यहाँ पे cancel कर देते हैं भी और यहाँ पे देखे यह जो हमारा ID card है यह front page है और यहाँ पर यह back side है friends front page में देखे हमारा नाम दिखा रहा है हमारी CSE ID, kiosk name, kiosk address, mobile number और friends back side में हमारा CSE का full address दिया हुआ है तो friends यहाँ पर देखे हैं आपकी एक photo भी आएगी लेकिन अभी यह photo show नहीं कर रही है और कुछ time में यहाँ पर यह photo show करना स्टार्ट कर देगी तो friends इस प्रकार से आसानी से यह आपका card डाउनलोड हो जाता है आपको simple सा control plus P करना है और इसे print करके अपने समाल के रख लेना है जब यहाँ पर photo आना स्टार्ट हो जाएगी तो friends इस फटाफट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं friends उम्मीद करते हैं आपको यह छोटा सा update पसंद आया होगा अगर update पसंद आया तो वीडियो को share कर दीजिए like करिए और साथी साथ हमारे इन्दी वर्ट चेल को subscribe करना बिल्कों मत भूलिए friends मिलते हैं और वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार आपका देशी शोवर है